सबसे पहले देश की खबरें अब आप तक पहुंचाते हैं। कानपुर में माता के दर्शन करके लौट रहे श्रद्धालुओं की ट्रैक्टर सड़क हादसे का शिकार हो गई। कानपुर हादसे के बाद यूपी सरकार ने क्या आदेश जारी किया है? गांधी जयंती के मौके पर नेताओं ने बापू को कैसे याद किया और इंदौर के गरबा पंडाल में फिर क्यों मचा बवाल? देश की बड़ी खबरों के लिए देखिए भारतवर्ष TOP 9।
उत्तर प्रदेश के कानपुर में कल हुए सड़क हादसे में मरने वालों की संख्या बढ़कर 26 हो गई। मरने वालों में 11 बच्चे और 13 महिलाएं शामिल हैं। हादसे के सभी शिकार लोग ट्रैक्टर ट्रॉली से उन्नाव से मां चंद्रिका के दर्शन कर अपने गांव लौट रहे थे। तभी बेकाबू ट्रैक्टर ट्रॉली अनियंत्रित होकर सड़क के नीचे बने तालाब में गिर गई। कानपुर सड़क हादसे में 26 श्रद्धालुओं की मौत के बाद यूपी सरकार ने ट्रैक्टर पर लोगों को ले जाने पर रोक लगा दी। हादसे की जगह से 4 किलोमीटर की दूरी पर ही मारे गए लोगों के कोरथा गांव में मातम पसरा। प्रभावित परिवारों से मिलने मंत्री राकेश सचान कोरथा गांव पहुंचे। केंद्र और यूपी सरकार ने मृतकों के परिजनों को 2-2 लाख और घायलों को 50-50 हजार के मुआवजे का ऐलान किया है।
कृषि से हर दिन, हर महीने, हर साल, इतना ही नहीं आपके रिटायरमेंट के लिए भी पैसे कमाना है, फिर देरी किस बात की? फ्रीडम ऐप को अब भी डाउनलोड कीजिए।
कानपुर में एक ही रात में दो दो बड़े सड़क हादसे हो गए। अहिरवा फ्लाईओवर पर तेज रफ्तार ट्रक और लोडर की टक्कर में 5 लोगों की मौत हो गई। वहीं 8 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। हादसे के शिकार सभी लोग मुंडन के लिए परिवार समेत विंध्याचल जा रहे थे। घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया। आज देश महात्मा गांधी और पूर्व पीएम लाल बहादुर शास्त्री को याद कर रहा है। पीएम मोदी ने राजघाट पर बापू को नमन किया। बापू को नमन करने के बाद पीएम ने विजय घाट पर लाल बहादुर शास्त्री को श्रद्धांजलि दी। कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी और अध्यक्ष पद के उम्मीदवार मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी बापू और शास्त्री को श्रद्धांजलि दी। गांधी और शास्त्री जयंती के मौके पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राजघाट पर बापू को श्रद्धांजलि दी। द्रौपदी मुर्मू के साथ शहरी कार्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने भी बापू को नमन किया। महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि देने के बाद राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने लाल बहादुर शास्त्री की जयंती पर उन्हें विजय घाट पर श्रद्धांजलि दी। भारत जोड़ो यात्रा पर निकले राहुल गांधी ने गांधी जयंती के मौके पर कर्नाटक के मैसूर बापू को श्रद्धांजलि दी। राहुल गांधी यहां पे आयोजित प्रार्थना में शामिल भी हुए। राहुल ने ट्वीट कर कहा कि आज गांधी जयंती पर हम प्रण लेते हैं, जिस तरह उन्होंने देश को अन्याय के खिलाफ एकजुट किया था, वैसे ही अब हम अपना भारत जोड़ेंगे। गांधी जयंती पर देश भर में स्वच्छता अभियान समेत कई कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। इस मौके पर दिल्ली में केंद्रीय मंत्री किरण रिजिजू ने स्वच्छता अभियान में हिस्सा लिया। रिजिजू के साथ पूर्व केंद्रीय मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन भी इस अभियान में शामिल हुए। इसके अलावा केंद्रीय सूचना मंत्री अनुराग ठाकुर के साथ किरण रिजिजू दिल्ली में फिट इंडिया फ्रीडम रन में भी शामिल हुए। मध्य प्रदेश के इंदौर में गरबा पंडाल से बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने एक बार फिर 3 गैर हिंदू समुदाय के लोगों को पकड़ा। आरोप है कि ये लोग गरबा पंडाल में नाम बदलकर दाखिल हुए थे। आईडी कार्ड चेक करने के दौरान बजरंग दल ने इन्हें पकड़ा है। बजरंग दल का दावा है कि पिछले 4 दिनों में अलग अलग क्षेत्रों के गरबा पंडाल से 14 गैर हिंदू लोगों को पकड़ा गया।
असम के गुवाहाटी में आज शाम 7 बजे से भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच 3 T20 मैचों की सीरीज का दूसरा मैच खेला जाएगा। टीम इंडिया का लक्ष्य आज का मुकाबला जीतकर सीरीज पर कब्जा करने का होगा। पहले मुकाबले में टीम इंडिया ने 8 विकेट से जीत हासिल की थी। T20 विश्व कप से पहले दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ सीरीज में बेहतर प्रदर्शन से ही टीम इंडिया को फायदा होगा।
कृषि से हर दिन, हर महीने, हर साल, इतना ही नहीं आपके रिटायरमेंट के लिए भी पैसे कमाना है, फिर देरी किस बात की? फ्रीडम ऐप को अब भी डाउनलोड कीजिए।